क्या कभी आपने हवा में आलू उगते हुए देखा है? अगर नहीं तो वीडियो में बने रहें आपको दिखाते हुए हैं और पूरी ख़बर भी बताते हैं नमस्कार मैं साहिल अस्थाना और आप फिर से देखना शुरू कर चुके हैं सोशल समवाद दरसल देश के किशान अब बिना जमीन बिना मिट्टी के हवा में ही आलू उगा सकेंगे वहीं पैदावार भी दस गुना जादा होगी यकिनन अब किशान परंपरागत खेती के बजाए एरोपॉनिक तकनीक के प्रयोग से कम लागत में आलू की जादा फसल उगा कर जादा मुनाफ़ा कमा सकते हैं केंदर द्वारा किसानों के लिए एक नई विधी निकाली गई है जिसमें बिना जमीन बिना मिट्टी के हवा में ही आलू गेंगे और पैदावार भी दस गुना जादा होगी हर्यानिया के करनाल सेथ बगवानी विभाग के तहट आलू केंदर उन्नत खेती करने में अपना एहम योगदान दे रहा है विशेशग्यों ने बताया कि इस सेंटर का इंटरनाशनल पोटाटो सेंटर के साथ एक M.O.U. हुआ है इसके बाद भारत सरकार द्वारा एरोपॉनिक प्रोजेक्ट को अनुमती मिल गई बता दें कि आलू का बीज उत्पादन करने के लिए आम तोर पर ग्रीन हाउस तकनीक का इस्तमाल करते थे जिसमें पैदावार काफी कम आती थी एक पौधे से पांच छोटे आलू मिलते थे जिने किसान खेत में रोपित करता था इसके बाद बिना मिट्टी के कॉक्पिट में आलू का बीज उत्पादन शुरू किया गया अब एक कदम और आगे बढ़ते हुए एरोपौनिक तकनीक से आलू उत्पादन किया जा रहा है जिसमें बिना मिट्टी बिना जमीन के आलू पैदा होने लगे है इसमें एक पौधा 40-70 छोटे आलू तक दे रहा है जिनें खेत में बीज के तौर पर रोपित किया जा रहा है इस तकनीक से करीब 10-12 गुना पैदावार बढ़ जाएगी इस तकनीक से आम जनता को भी मुनाफ़ा मिलेगा क्योंकि आलू के पैदावार बढ़ेंगे तो इसके दाम भी कम होंगे आईए अब आपको बताते हैं कि आखिर एरोपॉनिक तकनीक है क्या डॉक्टर मुनीश सिंगल सीनियर कंसल्टेंट ने बताया कि एरोपॉनिक एक महतपून तकनीक है जिसके नाम से इसफ़ष्ट होता है कि एरोपॉनिक्स यानि हवा में ही आलू को पैदा करना उन्होंने बताया कि इस तकनीक में जो भी न्यूट्रेंट्स पौधों को दिये जाते हैं वे मिट्टी के जरिये से नहीं बलकि लटकती हुई जड़ों से दिये जाते हैं इस तकनीक के जरिये से आलू के बीजों का बहुत ही अच्छा उत्पादन कर सकते हैं जो कि किसी भी मिट्टी जनीत रोगों से रहित होंगे आईए अब आपको बताते हैं कि आखिर इस तकनीक की खासियत क्या है इस तकनीक का खास फायदा ये होगा कि कम लागत में ही ज़्यादा फसल हो पाएगी साथी बताते चलें कि इस तकनीक से अलू 10 गुना ज़्यादा पैदा होंगे पहले के मुकाबले में ऐसे में आने वाले समय में ये देखना और जानना रोचक होगा कि इस तरह के कितने और नए प्रयोग किये जाते हैं वीडियो पसंद आए तो लाइक करें शेर करें और देखते रहें सोशल समवाद धन्यवाद